नमस्कार दोस्तों, एन टीबी मोटिवेशन यूट्यूब चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है प्रस्तुत है चारक के नीती के आधुनिक रूपांतरड की एक और वीडियो चारक के नीती को पूरी तरह और अच्छे से समझने के लिए वीडियो को अंततक जरूर देखें दोस्तों करपया आप सबसे पहले तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए क्यूंकि बाद में आप लाइक करना भूल जाएंगे इसलिए लाइक जरूर करें अब चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो दोस्तों किसी भी व्यक्ति के नाम का पहला अक्षर उसके उपर काफी ज्यादा प्रभाव डालता है किसी भी व्यक्ति के नाम के द्वारा हम उसके वर्तमान भविश्य और भूत काल के बारे में हर जानकारी हासिल कर सकते हैं हर व्यक्ति की बात करें तो आज हर व्यक्ति के अंदर कुछ ना कुछ बुरी आदतें जरूर होती हैं आज के जमाने में कोई भी व्यक्ति हर एक मामले में बिलकुल भी परफेक्ट नहीं होता। दोस्तों ऐसे में अगर आप पुरुष हैं और आप इस बात को जानना चाहते हैं कि आपकी सबसे ज़्यादा किस नाम की लड़कियों के साथ बनेगी तो ये वीडियो हम आपके लिए ही लेकर आए हैं। आज हम आपको ऐसे दो नाम की महिलाओं के बारे में बताएंगे जिनने पुरुषोदारा काफी ज्यादा पसंद किया जाता है। तो चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको इन ही दो नामों के बारे में जराबिस्तार से बताएंगे। नमबर एक पी नाम की लड़कियां दोस्तों जिन लड़कियों के नाम का पहला आक्षर पी होता है ऐसी लड़कियों के स्वाभाव के बारे में कहा जाता है या तो ये बेहत बातूनी होती हैं या फिर एगदम शान्त होती हैं। इस नाम की लड़कियां हमेशा कुछ ना कुछ काम में लगी रहती हैं ये कभी भी खुद को फालतु नहीं रखती ज्ञान के मामले में इनका दिमाग सबसे तेज होता है और ये सब कुछ बहुत जल्दी सीखना चाहती है सुन्दर्ता के मामले में ये कुछ ज्यादा ही खुपसूरत होती है और जो भी इनसे एक बार मिल लेता है वो इनका दीवाना हो जाता है हाला कि ये जल्दी किसी की और आकरशित नहीं होती और इनके दिल में जगए बनाने के लिए मर्दों को काफी ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है लेकिन अगर आप एक बार इनका दिल जीत लेते हैं तो आपकी पूरी जिन्दगी को ये खुशनुमा बना देती हैं और आपका जिन्दगी भर साथ निभाती है दोस्तों जिन लड़कियों का नाम डी अच्छर से शुरू होता है ऐसी लड़कियों के बारे में कहा जाता है ये स्वाभाव की काफी अच्छी होती है और इन्हें दिखावा करना या शौक करना जरा भी पसंद नहीं होता देखने में ये बेहत खुपसूरत होती है और साथ ही ये लड़कियां पढ़ाई के मामले में काफी ज्यादा आगे होती है आपको बता दें पढ़ाई के मामले में आगे होने के बावजूद इनके अंदर घमंड नाम की कोई भी चीज मौजूद नहीं होती और घमंड ना होने की बज़े से ये लड़कियां अपने माता-पिता और परिबार बालों को हमेशा साथ ले कर चलती हैं दोस्तों अपने स्वाभाव की बदवलत हर एक पुरुष का दिल जीत लेने वाली लड़कियों की बात करें तो सुंदर्ता के मामले में ये लड़कियां अन्य लड़कियों से बिल्कुल भी कम नहीं होती हर छेतर में अपनी पहचान बनाने में माहिर होती हैं इनके अंदर बहुत सारी खूबियों की बज़े से अक्सर लड़के इनकी तरह पाकरशित होते हैं और इनका साथ पाने के लिए पागल रहते हैं बहराल दोस्तों आज के इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं और आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा इस वीडियो से आपने क्या सीखा? नीचे कमेंट में जरूर बताएं दोस्तों मिलते हैं एक इसी परकार के अगले वीडियो में तब तक के लिए इस्टे मोटिवेट इस्टे फियरलेस